आज की यह वीडियो गृह विज्ञान यानी Home Science की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे छात्राएं हैं जिनका सब्जेक्ट गृह विज्ञान यानी Home Science है, उनके लिए वीडियो अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपकी परीक्षा में आने के हंड्रेड परसेंट उम्मीद है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। इसका कारण ये है एंड तक देखने का, क्योंकि इस वीडियो में आपको क्वेश्चन एंड आंसर दोनों मिलने वाले, क्वेश्चन एंड आंसर दोनों मिलेंगे और साथ साथ में आपको ये भी पता चलेगा कि कौन कौन से प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए यहाँ पर पूरी जानकारी लिखी है। देखिए ये बीए द्वितीय वर्ष का सेमेस्टर आपका थर्ड है, यानी कि तृतीय सेमेस्टर, और सब्जेक्ट आपका गृह विज्ञान है। ही प्रश्न पत्र का नाम है उन्नत पोषण एवं मानव विकास से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे इस वीडियो में, तो ध्यान से देखते रहेंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो आज की इस वीडियो का गृह विज्ञान का पहला प्रश्न है कि भैया कैलोरी की परिभाषा दीजिए। क्वेश्चन कॉमन है और जनरली वैसे भी आपको जानना भी चाहिए और परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो उत्तर लिखेंगे कि एक कैलोरी का अर्थ उस ऊर्जा से होता है जो कि एक किलोग्राम पानी का तापक्रम, ठीक है, वन डिग्री सेल्सियस बढ़ा है, ठीक है। इसे वर्ग सी से यानी कि कैलोरी से प्रदर्शित करते हैं। कैलोरी ऊर्जा नापने की इकाई है, इस बात को ध्यान रखेंगे, याद रखेंगे आप सभी। कैलोरी यानी कि सी जो है ना, देखिए यहाँ पर हमने बाय मिस्टेक बोल दिया, ठीक है, यहाँ पर ठीक है, कैलोरी, ओके, बाय मिस्टेक बोल दिया, कोई बात नहीं, इसका मतलब ठीक है वन डिग्री कैलोरी बढ़ा है, ठीक है। इस वर्ग यानी कि जो सी है, ठीक है, उसे हम कैलोरी से मतलब कि कैलोरी जो है उसको सी से प्रदर्शित करते हैं और कैलोरी का जो मापने का ठीक है, मापने की एक इकाई है, ठीक है। कैलोरी जो है जैसे एनर्जी जो होती है आपके अंदर उसको नापने की एक इकाई है, ठीक है। क्या कैलोरी, ठीक, कैलोरी ऊर्जा नापने की एक इकाई है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि एक्टोपिक गर्भावस्था क्या है, ठीक है, इसके बारे में जानते हैं क्योंकि भाई गृह विज्ञान का क्वेश्चन है तो ध्यान से आप लोग समझेंगे, ठीक है। इसका उत्तर लिखेंगे कि विरेचन के बाद जब शिशु का विकास गर्भाशय में न होकर फैलोपियन ट्यूब में होने लगता है तो इसको एक्टोपिक गर्भावस्था कहते हैं। इसमें फैलोपियन ट्यूब कटने का डर रहता है, ठीक है। एक तरीके से बोल सकते हैं बहुत ही नाजुक ये कंडीशन होती है एक्टोपिक गर्भावस्था, ठीक है। और अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि पूर्व बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्य बताइए, यानी कि पूर्व बाल्यावस्था के जो विकासात्मक यानी कि विकास जो हो सके, ठीक है, उसके कार्य बताइए। बाल्यावस्था का मतलब हो गया बचपना, ठीक है, बालक, ठीक है, उसका विकास के क्या क्या कार्य विकासात्मक, उसका विकासात्मक कैसे हो सकता है, उसके कार्य बताइए, ठीक है। तो उस प्रोसेस में यानी कि जब बच्चा छोटा रहता है, यानी कि बाल्य अवस्था में रहता है, तो चलना सीखता है, ठोस भोज्य पदार्थ ग्रहण करना सीखना, ठीक है, भाषा सीखना, मल मूत्र पर नियंत्रण सीखना, यानी कि कब आपको मतलब कि भाई टॉयलेट लगी तो टॉयलेट के लिए बताए, अगर आपको उसको लेटरिन लगी तो लेटरिन के लिए बताए, तो वही वहाँ पर बताया गया, उस पर नियंत्रण सिखाना, माता पिता भाई बहन व अन्य व्यक्तियों के साथ संवेगात्मक संबंध बनाना कि ये हमारा भाई है, हमारा बहन है, हमारे माता पिता है, एक तरीके से संबंध बनाना, ये होते हैं कुछ पूर्व बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्य, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि संवेगात्मक संतुलन प्राप्त करने के तरीके बताइए। तो इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर कर देंगे इसको हम। अगला है कि भैया विकास से आप क्या समझते हैं, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, इस पर जरूर हम फोकस करेंगे, ठीक है, कि विकास से आप क्या समझते हैं, विकास की परिभाषा दीजिए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलेगा परीक्षा में। तो उसका उत्तर लिखेंगे कि विकास जो है ना एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास का मतलब ये होता है जैसे बच्चा एक साल का, कल दो साल का हो गया, तीन साल का हो गया, चार साल का हो गया, कल आप मान लीजिए कि आपके पास दस रुपये थे और कल बीस हो गए, परसों तीस हो गए, इसी तरह क्रम बढ़ता गया और आपके पास पैसे बढ़ते गए और क्रम बढ़ता गया, आपकी उम्र बढ़ती गई। तो यही बताया जा रहा है कि विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो निरंतर बढ़ती रहती है, निरंतर चलती रह, चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। इसी तरह जो गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक अविरामगत से चलती रहती है, यानी कि बच्चा पैदा होता है उसके बाद मृत्यु तक, ठीक है, ये जो प्रक्रिया है ये चलती ही रहती है, ठीक है। और वहीं पर हॉलो के अनुसार इसकी परिभाषा दी गई है, मुनरो के अनुसार इसकी परिभाषा दी गई है, ठीक है। आप पढ़ लेंगे, लेकिन मेरे अनुसार यही बेटर था, इसलिए मैंने आपको ये वाला बता दिया, बहुत सिंपल सी परिभाषा, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि क्रियात्मक विकास के प्रकार बताइए। क्रियात्मक विकास कितने प्रकार के होते हैं, तो ध्यान रखेंगे दो प्रकार के होते हैं। पहला है संवेदात्मक विकास, दूसरा है शारीरिक क्रियात्मक विकास, ठीक है। इसमें क्या होता है, पांच संवेदों आंख, कान, नाक, जीभ तथा त्वचा का विकास होता है। किसमें, संवेगात्मक विकास में। और शारीरिक क्रियात्मक विकास में आपकी मांसपेशियां बढ़ती हैं, जैसे कि छोटी पेशियां होती हैं, ठीक है, टांगे, बांह, अंगुलियां, ये सब बढ़ती हैं, ये शारीरिक क्रियात्मक विकास है, ठीक है। यानी कि दो प्रकार की होती है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया की विशेषताएं बताइए। इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन भी है, उसका उत्तर भी आप सभी के कमेंट के हिसाब से, आप लोगों के रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने आंसर भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया, ताकि आपको कहीं भटकने की आवश्यकता ना पड़े, ठीक है। हम आप लोगों के लिए हमेशा तत्पर रहें और हम यही चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए वही सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करने की कोशिश करें जो आपके एग्जाम में इस बार आने की उम्मीद है। हम अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देते हैं, बाकी डिपेंड करता है ऑन एग्जाम पे कि एग्जाम कैसा होता है, लेकिन ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भाषा एवं वाणी। भाषा आप लोग जो बोलते हैं, वाणी का मतलब ये हो गया कि भाई कौन सी वाणी का यूज कर रहे हैं, गलत का यूज कर रहे हैं या सही का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा परिचय ले लेते हैं हम, ठीक है। भाषा एवं वाणी के बारे में, भाषा संप्रेषण का एक लोकप्रिय माध्यम है। भाषा के माध्यम से ही विचारों को व्यक्त किया जाता है। बालक व सामाजिक विकास भाषा पर ही आधारित होता है, यानी कि अगर आप अच्छी भाषा बोलेंगे तो आपका भाई समाज में विकास होगा, समाज का भी विकास होगा और आपका भी विकास होगा समाज के अंदर, ठीक है। भाषा ही बालकों की ज्ञान वृद्धि करती है, यह विकासात्मक क्रिया के लिए भी आवश्यक मानी जाती है। इसके द्वारा हम अपनी आवश्यकताओं तथा इच्छाओं को व्यक्त करते हैं कि भाई हमारी भाषा, भाषा के द्वारा ही व्यक्त करते हैं कि हमें भैया क्या समस्या है, क्या हमें सुख है, क्या हमें दुख है, क्या हमें टेंशन है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सब सब चीज़ें जो है ना वो भाषा के द्वारा ही व्यक्त की जाती हैं, ठीक है। कि आपको कहीं जाना है तो भाषा से आप बोलेंगे कि हमको वहाँ जाना है तो आप भाषा ही तो है, ठीक है। तो इस तरह का जो प्रोसेस होता है उसे भाषा कहते हैं। और वाणी के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। वाणी एक प्रकार की भाषा ही है, इसमें ध्वनि अथवा शब्दों के माध्यम से अर्थ स्पष्ट किया जाता है। बालक द्वारा उच्चरित हर ध्वनि वाणी के अंतर्गत नहीं आती है।
जब तक वह, ठीक है, स्नायु पेशिया तंत्र का नियंत्रण विकसित नहीं करता, यानी कि बच्चों के अंदर जब स्नायु पेशिया तंत्र विकसित हो जाती है तभी बच्चा बोलता है, उसके पहले नहीं बोलता है। इस बात को ध्यान रखेंगे तो इस प्रकार लिखेंगे। अगला क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है, कई बार मतलब कि कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। तो आई सी एम आर के अनुसार क्रियाशीलता के आधार पर कितने कैलोरी की आवश्यकता होती है, पढ़ लीजिए, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते, कोई इतना खास नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में कैलोरी तथा प्रोटीन की कितनी मात्रा बढ़ा, ठीक है, बढ़ाई जाती है। याद रखेंगे गर्भावस्था के दौरान कैलोरी की मात्रा 300, ठीक है, कैल्शियम और प्लस प्रोटीन, ठीक है, 15 ग्राम, ठीक है, ये इतनी बढ़ाई जाती है गर्भावस्था के दौरान कैलोरी तथा प्रोटीन, ठीक है, कैलोरी और प्रोटीन की मात्रा, ठीक है, ओके। अगला है कि संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ बताइए, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते बेशक, ठीक है। वृद्धावस्था में स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ, वृद्धावस्था से जुड़ा एक दो क्वेश्चन फंसेंगे परीक्षा में तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि लगभग प्रत्येक वृद्ध व्यक्ति की स्वास्थ्य संबंधी विशेष समस्याएँ रहती है। भाई जब वृद्ध यानी कि बूढ़ा इंसान हो जाता है तो उसके शरीर में बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं और बहुत सारी बीमारियों का वो शिकार भी हो जाता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि वृद्धावस्था में समस्याएँ बननी ही बननी, हर चाहे जितना भी का कितना भी अच्छा इंसान हो उसको बीमारी होगी ही होगी, क्योंकि आपका जो बॉडी है वो पूरी तरह लूज होने लगेगा, आपके कंट्रोल में नहीं रहेगा, ठीक है। आपकी जो ऊर्जा है वो एक तरीके से कम पड़ने लगी जब आप बुढ़े हो जाएँगे, आपकी एज हो जाएगी। तो वही बताया जा रहा है कि वृद्ध व्यक्ति की स्वास्थ्य संबंधी विशेष समस्याएँ रहती हैं जिसका संबंध उसके पूर्व के पोषण स्तर से निश्चित रहता है। अगर यदि मान लीजिए कि आपका जो पोषण है, जो आपका खान पीन है, बहुत पहले से ही स्ट्रॉन्ग था, जब आप ए, मतलब कि एक अच्छे खासे इंसान, मतलब अच्छे खासे जब आपकी उम्र थी, ठीक है, जब आप जवान थे एक तरीके से बोल सकते हैं, तब आपने अगर अच्छा पोषण लिया, अच्छा खाना पीना खाया तो आप बुढ़ापे में मतलब उतना शिकार नहीं होंगे, लेकिन कभी ना कभी तो आपको समस्या आएगी ही आएगी, ठीक है। लेकिन फिर भी आप कंट्रोल कर लाए जाएँगे यदि आपका जो हेल्थ है वो अच्छी रहेगी, आपको कोई उस तरह की समस्या नहीं है तो, ठीक है। और कॉमन सी बात है, बुढ़ापे में चाहे जितना भी हार्ड इंसान हो, चाहे जितना भी कितना ही स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो और कितना कमज़ोर क्यों ना हो, उसको बीमारी तो घेरना ही घेरना है, ठीक है। लेकिन जो लोग थोड़ा खाते पीते घर के रहते हैं तो वो उनको थोड़ा कम इम्पैक्ट पड़ता है बुढ़ापे में, बाकी पड़ता तो सभी पे, आप सभी मान दो हैं। इसी प्रकार लिखेंगे इसके बारे में, कोई ज़्यादा इतना मतलब कि हार्ड लेवल का क्वेश्चन नहीं, लेकिन महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला है कि बालक का सामाजिक विकास, ठीक है, तो बालक अपनी आवश्यकताओं हेतु दूसरों पर आश्रित रहता है, ठीक है, यानी कि दूसरे पर डिपेंड रहता है, क्योंकि बालक जन्म के समय अत्यंत असहाय अवस्था में होता है, लेकिन जैसे जैसे बालक का विकास होता चला जाता है उसमें आत्मनिर्भरता निरंतर बढ़ती जाती है, यानी कि भाई स्टार्टिंग में तो उसको पता नहीं कौन क्या है, ठीक है, तो वो दूसरों पर ही आश्रित रहता है, लेकिन धीरे धीरे जब उसकी उम्र बढ़ता है, ठीक है, उसका विकास होता है, तो वो आत्मनिर्भर यानी कि स्वयं पर वो डिपेंडेंट हो जाता है कि भैया अभी तक तो हमारा चल गया, अभी तक तो हमें कोई नहीं जानता था, ठीक है, ये आत्मनिर्भर हो गया है, डिपेंडेंट हो गया, लेकिन अब भाई अब हमारी उम्र हो गई, हमारा विकास हो गया, अब लोग जानने लगे हैं कि आत्मनिर्भर हो गया। तो आत्मनिर्भर होने पर उसकी जो जिम्मेदारी है, जो विकास है, ठीक है, वो स्वयं पर आ जाता है, ठीक है, कि आप अपने अनुसार ही अपने आत्म मतलब स्वयं की रक्षा करिए, स्वयं का अपना पूरा ख्याल रखें एक तरीके से, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। और ये प्रश्न आपके अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय किसी में भी आ सकते हैं, और लेकिन हम आपको बेसिक सा प्रश्न का उत्तर बता रहे हैं, बाकी आप अपने अनुसार थोड़ा डिटेल में लिखेंगे, ठीक है, प्रश्न के अनुसार। और पौढ़ अवस्था में पोषण के बारे में आएगा। पौढ़ अवस्था भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। पौढ़ अवस्था में व्यक्ति अपना स्वतंत्र जीवन शुरू कर लेता है और अपनी गृहस्थी एवं बच्चों के पालन पोषण का चिंता करता है, जैसे अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर योग्य बनाना है। कभी-कभी आर्थिक कठिनाई भी इस समस्या, सॉरी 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 कभी-कभी आर्थिक कठिनाई भी इस समय अधिक होती हैं। जब पौढ़ अवस्था वही होती है जो एक बोलते हैं जवान इंसान, ठीक है, तो उस समय आपके बच्चे भी हो जाते हैं, ठीक है, और आप पे जिम्मेदारियाँ भी हो जाती हैं, ठीक है, तो जिम्मे बच्चों को पढ़ाना लिखाना ये भी जिम्मेदारी हो जाती है। तो कहीं ना कहीं आप कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आर्थिक रूप से कमज़ोर होने लगते हैं, ठीक है, थोड़ी बहुत समस्या आती है। तो वही बताया जा रहा है, आर्थिक कठिनाई भी इस समय अधिक होती है प्रौढ़ावस्था में, ठीक है। अपनी अतः अपने भोजन में कमी करके जैसे तैसे अपने आय में संतुलन रखते हैं, जैसे वे अपना स्वास्थ्य भी खो बैठते हैं और चिकित्सा व दवाई पर व्यय करने लगते हैं। यदि उन्हें अपने स्वास्थ्य व संतुलित आहार के महत्व का ज्ञान हो जाए, जिससे वो सस्ते खाद्य पदार्थ आहार को संतुलित बना सके तथा उन, उनका जीवन अधिक सुखी, सहज एवं संपन्न हो सकेगा। और प्रौढ़ावस्था में यद्यप वृद्धि का कार्य नहीं कर रहता है, ठीक है, प्रौढ़ अवस्था में यद्यप वृद्धि का कार्य नहीं रहता है, किंतु टूटे फूटे कोषों की मरम्मत के निर्णात्मक एवं सुरक्षात्मक तत्वों की आवश्यकता रहती है। प्रत्येक व्यक्ति की ऊर्जा संबंधी आवश्यकता विभिन्नता पाई जाती है, यानी कि सभी की एनर्जी में और सभी की ऊर्जा में भिन्नता पाई जाती है। ये तो प्रौढ़ अवस्था में भी पॉसिबल, मतलब प्रौढ़ अवस्था में भाई हर इंसान तो भैया हट्टा कट्टा तो हो नहीं सकता, कोई भाई कमज़ोर है, कोई नहीं कमज़ोर है, कोई स्ट्रांग है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि श्रमिक हेतु प्रतिदिन कैलोरी की आवश्यकता, ये भी महत्वपूर्ण है, इसको भी तैयार कर लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए, ठीक है। गर्भावस्था में विटामिन की आवश्यकता है भी हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, ठीक है। गर्भावस्था में विटामिन यानी कि जब बच्चा पेट में रहता है, ठीक है, तो विटामिन की आवश्यकता ऊर्जा की आवश्यकता अनुसार बढ़ जाती है। बच्चे के जन्म के समय उसके यकृत में, ठीक है, विटामिन ए की उपस्थित होती है, अतः इस समय विटामिन ए अधिक मात्रा में लेना आवश्यक है। विटामिन ए की कमी से वृद्धि में आंखों पर प्रभाव पड़ सकता है, ठीक है। थायमिन 0.2 मिलीग्राम, 0.3 मिलीग्राम राइफो, ठीक है, राइबो फ्लोविन व टू मिन, ठीक है, मिलीग्राम नाइसिन अतिरिक्त मात्रा में आईसीएमआर द्वारा प्रस्तावित है। फ्लोरिक एसिड 50 से 200 माइक्रोग्राम अतिरिक्त मात्रा में आवश्यक है। विटामिन में भी कैल्शियम फास्फोरस के अवशोषण के लिए अधिक मात्रा में आवश्यक है। विटामिन सी रक्त के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है या आरबीसी के निर्माण में सहायक है, अतः विटामिन सी आहार में पर्याप्त मात्रा में सम्मिलित किया जाना आवश्यक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। बहुत ही सिंपल सा और हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, ज़्यादा इसमें मुझे एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं, कोई इसमें मतलब कि कोई हार्ड कोई सेंटेंस है ही नहीं इसमें, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे।
अगला है कि संज्ञात्मक विकास के बारे में पढ़ लेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। कभी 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 आता, हमेशा नहीं आता। नैतिकता ये इंपॉर्टेंट है, सुपोषण ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, इसको भी आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पाथ्यापाथ्य ये इंपॉर्टेंट है, इसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। उपचारात्मक आहार ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो बेशक इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। और अगला है कि वयःसंधि अवस्था, ठीक है, ये कभी कभी आता, हमेशा नहीं आता। तो वयःसंधि अवस्था को तीन भागों में डिवाइड डिवाइड किया गया है। पहला है, ठीक है, पूर्व यौनोत्सुक अवस्था, दूसरा है यौनोत्सुक अवस्था और तीसरा उत्तर यौनोत्सुक अवस्था, ठीक है। तीन प्रकार में विभाजित किया गया वयःसंधि अवस्था, इस बात को ध्यान रखेंगे। महिला सेक्स हार्मोन्स के बारे में बताइए, तो इसका लिखेंगे उत्तर कि हर महिलाओं में मुख्यतः दो सेक्स हार्मोन, ठीक है, पाए जाते हैं। पहला है एस्ट्रोजन और दूसरा है प्रो, ठीक है, प्रोजेस्ट्रे, ठीक है, स्ट्रेन। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो हार्मोन आप याद रखेंगे क्योंकि ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। तो पहला जो हार्मोन उसको याद रखेंगे एस्ट्रोजन है, दूसरा है प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, ये दो याद रखेंगे। हार्ड लेवल का है, मतलब कि हार्ड लेवल का मतलब ये है कि थोड़ा पढ़ने में आपको अफोर्ड लगेगा, लेकिन याद रखेंगे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, दो होते हैं। पूर्व किशोरावस्था के बारे में बताइए, तो तेरह से सोलह वर्ष की अवस्था पूर्व किशोरावस्था कहलाती है। इस अवस्था में काफ़ी शारीरिक परिवर्तन होते हैं और यह यह समस्या बहुल्य अवस्था होती है क्योंकि शारीरिक परिवर्तन होने के कारण समायोजन संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। ये आप सभी काफ़ी छात्राएं समझ गई होंगी, कोई एक्सप्लेन करने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, आप लोग समझदार हैं। और फेटल एल्कोहल सिंड्रोम के बारे में बताइए, ठीक है। तो जो महिलाएं गर्भावस्था में एल्कोहल का सेवन करती हैं, मतलब कि कैप्टन है, सिगरेट है, या फिर मतलब कि कुल मिला के वो एल्कोहल जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए दारू पीती हैं, ठीक है, और बियर पीती हैं, ये सब चीज़ का सेवन करती हैं, तो उनके बच्चों में फेटल एल्कोहल सिंड्रोम हो जाता है, जिससे बच्चे में शारीरिक और मानसिक विकास पर दुष्प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये कॉमन क्वेश्चन है और आप सभी को याद भी रहना चाहिए कि एल्कोहल का सेवन कोई नहीं करना चाहिए किसी को भी, और बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। एड्स जिसको एच आई वी बोला जाता है, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, इस बार भी आएगा। एड्स एक खतरनाक एवं जानलेवा बीमारी। एड्स से तात्पर्य है कि उपार्जित प्रतिरक्षा नाफक रोग समूह या बीमारी शरीर में एच आई वी वायरस के संक्रमण के कारण होती है। इसके कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही कम हो जाती है, ठीक है। एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन, ठीक है, याद रखेंगे ह्यूमन इम्यून, फिर से पढ़ लेते हैं पूरा भाई, तो फिर आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। चलिए ध्यान से सुनेंगे आप सभी, ओके। ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ठीक है, है इसका पूरा नाम, और इंग्लिश में भी लिखा और उसको हिंदी में भी लिख दिया गया ताकि आप समझ पाएँ। यह वायरस मनुष्य की प्रतिरक्षा को कम करता है, मनुष्य यह जो वायरस है मनुष्य की जो प्रतिरक्षा है उसको कम कर देता है, ठीक है, इसे बोलते हैं एच आई वी, तब ये समस्या हो जाती है एड्स वाली, ठीक है।
और अगला प्रश्न है कि यौन संचारित रोग के बारे में बताइए। तो वे रोग जो यौन सेक्स, गुदा सेक्स या ओरल सेक्स द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं, यौन संचारित रोग कहलाते हैं। इन्हें गुप्त रोग या रति रोग भी कहा जाता है, जैसे कि क्लेमाइडिया, सिफिलिस, गोनोरिया, हार्पिस आदि। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। भोजन की परिभाषा आप सभी को एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं, आप सभी काफ़ी स्मार्ट हैं, समझ गए होंगे। ठीक है, आएगा परीक्षा में आपके पक्का। ठीक है, कैलोरी की परिभाषा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में कई बार आ चुका है, इस बार भी आएगा। पूरक आहार ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल एवं वसा में घुसा, जल और वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन सी हैं, तो याद रखेंगे जल में घुल घुलनशील विटामिन है बी और सी, और वसा में घुलनशील विटामिन है ए डी और A sorry A D E K. ठीक है, ये है वसा में घुलनशील विटामिन। ठीक है, कोलेस्ट्रॉल ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। मानव विकास की परिभाषा ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। मानव विकास की अवस्थाएं भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। संतुलित आहार की परिभाषा ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, याद रखेंगे। ठीक है, और पोषण की परिभाषा ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। पोषक तत्व ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। आर डी इग्नोर कर सकते हैं। आहार नियोजन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका। स्वास्थ्य की परिभाषा भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी तैयार कर लेंगे। ठीक है, तो जो जो मैंने प्रश्न बताए हैं इनको अगर आप अच्छे से तैयार करके जाएंगे तो गारंटी के साथ कोई परीक्षा में आपको फेल नहीं कर सकता। ये पचहत्तर नंबर का आपका पेपर होता है तो कम से कम आप सिर्फ और सिर्फ इस मात्र एक वीडियो से चालीस से पैंतालीस नंबर आप सभी ला सकते हैं सिर्फ इस वीडियो से। लेकिन इसके लिए आपको सभी प्रश्नों का उत्तर अच्छे से तैयार करके जाना होगा, खास करके जो मैंने आपको बताए हैं। ठीक है, बाकी आप लोग काफ़ी समझदार है, कोई इसमें हार्ड लेवल का उत्तर नहीं है जो आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता मुझे पड़े। ठीक है, मुझे तो आप लोग बेसिक बेसिक इसीलिए मैंने इसमें आंसर रखे हैं ताकि आप अच्छे समझ जाएं। और इस पीडीएफ को हम Telegram व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप एक एक क्वेश्चन का उत्तर पढ़ के जाइएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। ठीक है, बाकी कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद। ठीक है, और हाँ, बहुत सारे छात्र का कमेंट आता रहता है कि सर आपने जो बताया क्वेश्चन आया नहीं, लेकिन पहले आपको सिलेबस का जो मतलब सिलेबस मैच कर लेना, मतलब कि प्रश्न पत्र का नाम जरूर मैच कर लेना, तभी कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। ठीक है, और लगभग लगभग तो हम सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए वीडियो बनाते हैं, लेकिन प्रश्न पत्र का नाम मैच कर लिया करिए आप सभी। ठीक है, और जब पेपर हो जाया करिए तो पीडीएफ भेज दिया करिए पेपर का। ठीक है, ताकि हम और भी बच्चों की और आप की भी हेल्प कर पाएँ। ठीक है, question paper के माध्यम से। ओके, जय हिंद।